नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका Anandam Sanskrit Vyakran Class 7 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 14 लेकर आपके सामने उपस्थित हुई है। चैप्टर का नाम है संवादाः। बच्चों, आपको अगर इस बुक की प्लेलिस्ट का लिंक चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। संवाद का मतलब आपको पता ही है, बातचीत करना, और बातें तो आपको आती ही हैं। तो दो या दो से अधिक लोगों के आपसी वार्तालाप को ही संवाद कहते हैं। ठीक है, तो संवाद लिखते समय अगर तो पिक्चर आ रही है आपको और उस पिक्चर को देखकर संवाद कंप्लीट करना है तो आपको अपनी भाषा को बिल्कुल सरल रखना है, ओके, और क्लियर, अपने विषय को बिल्कुल क्लियर रखना है। संवाद संबंधी प्रश्न को हल करते समय आपको ध्यान रखना है काल का, पुरुष का, वचन का, लिंग का, यानी कि आपको स्त्रीलिंग के साथ क्या लगाना है, किस कर्ता के साथ कौन सी क्रिया लगनी है, इसका विशेष तौर पर ध्यान रखना है। उदाहरण आपको दिया हुआ है आपकी बुक में। अनुज कह रहा है भ्राता यानी कि भाई, पुस्तके इदम कस्य चित्रम, इस पुस्तक में किसका चित्र है? तो भ्राता भाई कह रहा है कि ये रविंद्रनाथ का चित्र है। अनुज कह रहा है मैं जानता हूं उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। अहम जानामि, मैं जानता हूं, तब नोबल तब तम नोबेल पुरस्कारम अविंदत, उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। जब ये अविंद धातु का मतलब ऐसे तो जानना होता है कि मुझे ज्ञान है। भ्राता भाई कह रहा है हाँ, स गीतांजलि मलिखत, उन्होंने गीतांजलि लिखी। अनुज कह रहा है गीतांजलि गद्यात्मकम अस्ति, गीतांजलि गद्य विधा में है। ठीक है, भ्राता कह रहा है नहीं नहीं, ये तो पद्य है। अभ्यास, <clears throat> मंजूषा में दिए गए शब्दों से आपको हेल्प लेनी है और रिक्त स्थान फिल करने हैं। बहुत इजी है, आपको इस तरह संवाद पूछा जा रहा है। महिमा कह रही है हे लतिके त्वम कुत्र गच्छसि, हे लतिका तुम कहाँ जाती हो? तो फिर आगे आपको जो दिया गया मंजूषा उसके अकॉर्डिंग महिमा कह रही है, महिमे महिमा अहम पुस्तकालयम प्रति गच्छामि, मैं पुस्तकालय की ओर जा रही हूं। महिमा किम अहमपि तवया सह आगच्छामि, क्या मैं भी तुम्हारे साथ आऊं? लतिका कह रही है त्वम कथम आगमिष्यसि, तुम कैसे आओगी? अद्य आज, तब तुम्हारी प्रतियोगिता अस्ति, प्रतियोगिता है। महिमा हाँ ठीक है, शोभना मतलब ठीक है, ओके। चलिए अगले मंजूषा को ध्यान में रखकर देखते हैं। गौरव सौरभ से कह रहा है तुम कहाँ जाते हो? सौरभ कह रहे भ्राता है भाई आगच्छतु आओ, अहम क्रीड़ा क्षेत्रम गच्छामि, मैं खेल के मैदान में जाता हूं। गौरव कह रहा है तो अभ्यास है कस्याम क्रीड़ायाम अस्ति, तुम्हारा अभ्यास किस खेल में है? तो अब हम यहां नीचे कस्याम के अकॉर्डिंग ही क्रीड़ायाम ले रहे हैं, ये नहीं कि कस्याम के अकॉर्डिंग हमने कुछ और ले लिया। आपको पीछे ध्यान रखना है कि अहम को क्रीड़ा क्षेत्रम, कस्याम है तो क्रीड़ायाम, प्रतिदिनम है तो अभ्यासेन उसके साथ नहीं हो सकता, अभ्यासम होगा। इस चीज का आपको विशेषकर ध्यान रखना और हिंदी बनाते चले जाना साथ साथ, ठीक है। तुम्हारा अभ्यास किस खेल में है? सौरभ ने कहा मयम यष्टि क्रीड़ा रोचते, मुझे हॉकी पसंद है। गौरव ने कहा क्या तुम प्रतिदिन अभ्यास करते हो? सौरभ ने कहा हाँ, मैं प्रतिदिन अभ्यास करता हूं। मैंने बोला था ना, काल का, वचन का, पुरुष का और लिंग का विशेषकर ध्यान देना है आपको, ठीक है। शोभना नेक्स्ट, मंजूषा दिया हुआ है करिष्यति उत्सवे विद्यालय वृक्षारोपण समारोह और कार्यक्रम में। अब रुचिका कह रही है अद्य आज भवत्या विद्यालय, मतलब तुम्हारे विद्यालय में किम अस्ति क्या है, तो विद्यालय ऑप्शन हमने चूज कर ली। रुचिका कह रही है शोभना अद्य अस्माकं विद्यालय अस्ति, आज हमारे विद्यालय में। अब नीचे से कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहिए था? वृक्षारोपण समारोह है, तो अब समारोह है पूरा वर्ड नहीं आ पाया फिलिंग इन the blank में, लेकिन आप पूरा लिखेंगे, ठीक है। अद्य अस्माकं विद्यालय, आज हमारे विद्यालय में वृक्षारोपण समारोह है। शोभना ने बोला भवती किमपि करिष्यति, आप क्या करोगी? रुचिका ने कहा हाँ अहम, हाँ सॉरी आम हाँ अहम कार्यक्रम में महिमा विषय गीतम गास्यामि, मैं कार्यक्रम में महिमा के विषय में गीत गाऊंगी। अब यहां पर नीचे आपको महिमा विषय गीतम गा, महिमा के विषय में गीत गाऊंगी। अब कार्यक्रम को आपने कार्यक्रम की महिमा के विषय में गीत गाऊंगी, ठीक है। शोभना कह रही है उत्सव में मुख्य अतिथि कौन है, यही तो पूछा जाएगा। रुचिका कह रही है वन विभाग के अध्यक्ष श्रीमान चक्रधर है। उसी प्रकार नेक्स्ट है, मंजूषा को ध्यान में रखकर माता जो है मेघना से कह रही है आओ भोजन खाएंगे, खाना खाएंगे। मेघना कह रही है माता भवती आप अत्र यहाँ एव ही जस्तु दे दो, आप यहीं दे दो। माता कह रही है उठो पहले हाथ धो लो। मेघना कह रही है नहीं नहीं मैं थकी हूं। माता कह रही है तो क्या पुत्री दोनों हाथों को धोए बिना नहीं खाओगी, नहीं खाना, क्योंकि विधि लिंग लकार है। मेघना ठीक है उठती हूं और दोनों हाथ धोती हूं, ठीक है। उत्तिष्ठामि के अकॉर्डिंग ही आपने प्रक्षालयामि चूज किया, प्रक्षालनम यूज नहीं कर सकते आप यहां पर, ओके। माता अशोक ये क्या है? अशोक ने कहा कुछ नहीं हे माता, मैं हरी सब्जियां नहीं खाता। माता कह रही तुम कभी हरी सब्जी नहीं खाते, हरी सब्जियां रोगों के निवारण के लिए लाभदायक होती हैं। अशोक ने कहा आज मुझे आलू दो। माता कह रही है प्रतिदिन आलू ही चाहते हो, ये उचित नहीं है। अशोक ने कहा आज पहली हरी सब्जी, अशोक कह रहा है आज पहली हरी सब्जी खाकर तदा अहम आलूकम दास्यामी, आज पहले हरी सब्जी खाता हूं तब मुझे आलू देना, दास्यामी, ठीक है। नहीं नहीं दोगी, आज पहले हरी सब्जी खाऊं तब मुझे आलू दोगी। फिर पिता आगे नेक्स्ट मंजूषा के अकॉर्डिंग सुधा ये क्या करती हो? सुधा कह रही मैं दांत साफ करती हूँ। पिता कह रहे हैं परंतु जलम किमर्थम व्यर्थम करोषि, परंतु जल किस लिए व्यर्थ करती हो, क्या तुम नहीं जानती? सुधा कह रही क्या? पिता कह रही, पिता कह रही है यत जलम कियत महत्वपूर्णम, कि जल कितना महत्वपूर्ण है। सुधा कह रही क्षमा कीजिए, कदापि न करिष्यामि, अधुना, अब कभी नहीं करूंगी, अधुना यहां पर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सानिया सिया से बात कर रही है। सानिया कह रही है हे सिया मैं जल्दी घर जाऊंगी। सिया कह रही सानिया क्या हुआ? सानिया कह रही कुछ नहीं, आज मेरे भाई का जन्मदिन है। सिया कह रही है मेरा शुभ आशीष, यानी कि मेरा शुभ आशीर्वाद उसे देना। सानिया कह रही है हे सिया तुम भी शाम को आओ, मैं प्रतीक्षा करूंगी। सिया कह रही कितने बजे केक कटेगा? सानिया कह रही शाम को 5 बजे। उसी प्रकार नेक्स्ट एग्जाम्पल, रमे, रमा कल तुम किस लिए विद्यालय नहीं आई? तो विद्यालय के लिए पूछा गया है। रमा कह रही गीतिका मैं अस्वस्थ थी इसलिए डॉक्टर के पास गई। गीतिका कह रही क्या हुआ? रमा कह रही मैं ज्वर से पीड़ित थी, बुखार था मुझे। गीतिका कह रही है क्या कल आओगी? रमा कह रही हाँ कल आऊंगी। सीमा, देखो माता बादल जोर से गरजते हैं। माता कह रही है सीमा नीचे ही वर्षा होगी। सीमा कह रही है माता आज शाम को क्रीड़ा क्षेत्र में उत्सव होगा। माता कह रही क्या विद्यालय के बाहर है? सीमा कह रही हाँ। अब क्या होगा, उत्सव तो हमारा है। माता कह रही है अलम चिंता, चिंता मत करो। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया। 15 चैप्टर बी मैं पत्र लेखनम का लेकर आपके सामने जल्दी उपस्थित होंगी। टिल then इस पूरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, पूरी क्लास के साथ ये लिंक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट कीजिए अगर कोई चीज आपको समझ में ना आई हो। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो का लिंक शेयर कीजिए। इस चैप्टर मतलब इस पूरी बुक का जो प्लेलिस्ट का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। नेक्स्ट ईयर से नाइन टेंथ की भी संस्कृत जो है सीबीएसई की तरफ से कंपलसरी हो जाएगी हर बच्चे के लिए, तो इसी चैनल से जुड़े रहिएगा। नेक्स्ट सेशन में नाइन टेंथ की संस्कृत लेकर भी मैं आपके सामने प्रस्तुत होंगी। Hindi Learning By Ashima Mahajan channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेंथ क्लास तक हिंदी संस्कृत तो आपको पढ़नी है, हिंदी तो आपको ट्वेल्थ तक पढ़नी है नेक्स्ट ईयर से, क्योंकि वो आपके लिए कंपलसरी हो जाएगी। Okay okay students, good bye.